Hello everyone, स्वागत है आपका फिर से मेरी एक और नई वीडियो में। तो आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ एक कप गेहूँ के आटे से बहुत ही ज़बरदस्त और मस्त ऐसा नाश्ता जिसे आप कभी भी बनाकर ट्राई कर सकते हैं और आपके पास यदि आटा बच जाता है तब भी आप इसे बना सकते हैं। बहुत जल्द ये बन करके तैयार हो जाता है। तो चलिए मिलकर बनाते हैं आज की बहुत ही ज़बरदस्ती रेसिपी को। इसके लिए हम यहाँ पर पाँच मीडियम साइज़ के प्याज ले लेंगे, इनको अच्छे से छिलका हटा करके धो लेंगे और फिर हम इनको लंबी लंबी स्लाइस में अच्छे से चाकू से कट कर लेंगे। आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, बस आसानी से और सावधानी से धीरे धीरे करके इसके दो फाँक करिए और फिर इसको चाकू से छोटे छोटे स्लाइसेज में कट कर लीजिए और हाथों से इनको आप थोड़ा सा खोल लीजिए जिससे कि एक एक कली इनकी खिल जाए। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हम सारे प्याज को कट करके और एक एक कलियों को इसकी ऐसे हाथों से हटा लेते हैं। और आप देख सकते हैं सारे प्याजों को मैंने अच्छे से कट कर लिया है और सारी कली एकदम बिल्कुल खिल चुकी है। चलते हैं फटाफट से गैस की तरफ। गैस को ऑन कर लिया है। इस पर हमने रख दिया है एक मीडियम साइज़ का पैन और इसमें हमने दो छोटे चम्मच तेल डाला है। तेल को अच्छे से गर्म कर लेते हैं। यहाँ पर तेल अच्छे से गर्म हो गया है। इसमें हम सारे प्याज को डाल देंगे जो हमने कट करके रखे हैं। अच्छे से हम इसका कच्चापन निकाल लेंगे। थोड़ा सा हमें इसको तेल में भूनना है, जिससे क्या होगा, एक एक कली प्याज की खिल जाएगी और कच्चापन निकल जाएगा, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा। तो अब हम इसमें थोड़े से मसाले मसाले डाल देंगे, जिसमें हम आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर और बस इतने ही मसाले हमने इसमें डाले हैं। गैस बंद कर दिया है और इसको ठंडा होने के लिए साइड में रख दिया है। फिर हम इसको एक प्लेट में अलग से निकाल लेंगे। अब यहाँ पर मैंने दो मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, जिनको मैंने पहले ही बॉईल कर लिया था। अभी अभी भी काफ़ी ज़्यादा गर्म है आलू, मैंने इनको छिलका हटा लिया है। और अब एक मैसर ले लेंगे और इनको अच्छे से मैश कर लेंगे। आप चाहो तो इनको मैश कर सकते हैं, आप चाहो तो इस तरीके से आप इनको घिस सकते हैं। तो यहाँ पर अच्छे से हमें आलूओं को घिस लेना है। तो आप यहाँ पर दोनों आलूओं को मैंने अच्छे से घिस लिया है और कद्दूकस कर लिया है मैंने इनको और अच्छे से प्लेट में इनको हमें कस करके और दो मीडियम साइज़ की हमने ली है हरी मिर्च, इनको छोटे छोटे टुकड़ों में कट कर लेना है। एक छोटा चम्मच हमने लिया अदरक का टुकड़ा। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच चाट मसाला, आधा छोटा चम्मच भुना हुआ जीरा पाउडर और आधा छोटा चम्मच अमचूर पाउडर। यहाँ पर हम इसमें थोड़े से और कुछ मसाले भी डालेंगे, लाल मिर्च का पाउडर बिल्कुल थोड़े थोड़े से डालने हैं, आपको ज़्यादा नहीं डालने, अपने टेस्ट टेस्ट के अकॉर्डिंग आप कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पर आधा छोटा चम्मच हमने इसमें नमक भी डाल दिया है। तो इसमें आप मसाले कम ज़्यादा कर सकते हैं, अपने अकॉर्डिंग आप इसमें मसाले डाल सकते हैं, क्योंकि हमने जो प्याज की सलाद बनाई थी उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें मसाले डाले थे और आधा आधा छोटा चम्मच ही मैंने सारे मसाले डाले हैं। अच्छे से आलूओं को मिक्स करके और साइड में रख लेंगे। यहाँ पर जो प्याज थे उनमें मैंने नमक नहीं डाला था और अच्छे से प्याज ठंडे हो चुके हैं तो मैंने इनको एक प्लेट में निकाला। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आटा है मैंने सुबह लगाया था तो उसमें से थोड़ा आटा बच चुका था तो मैंने सोचा चलो कुछ आज अलग और नया बनाते हैं। तो अब हम इसको अच्छे से थोड़ा सा हाथों से ठीक कर लेंगे और इसकी छोटी छोटी सी लोइयाँ काट करके तैयार कर लेंगे। आप देख सकते हैं सारी लोई मैंने अच्छे से कट कर ली है। अब हम एक लोई को लेके थोड़ा सा अच्छे से इसको सेप दे देंगे और ऊपर नीचे हम इसमें थोड़ा सा सूखा आटा लगा लेंगे और अच्छे से इसको रोटी के जैसा बेल लेंगे। बिल्कुल हमें पतला सा ही इसको बेल लेना है और आप देख सकते हैं सारी रोटियों को हमें ऐसे ही बेल के और तैयार करना है। ना ज़्यादा मोटा, ना ज़्यादा पतला, बस हमें सारी रोटियों को इसी तरीके से बेल के तैयार करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं सारी रोटियों को मैंने एकदम बिल्कुल बढ़िया से बेल के तैयार कर लिया है। अब फटाफट से चलते हैं गैस की तरफ़। गैस पे मैंने रख दिया है तवा। यहाँ पर आप रोटी बनाते हैं, वो तवा भी काम में ले सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास ये डोसा वाला तवे था तो मैं, तवा था तो मैंने इसको ले लिया है। अब हम एक एक रोटियों को अच्छे से दोनों तरफ़ से साठ से सत्तर परसेंट तक सत्तर परसेंट हमें अच्छे से सेक लेना है दोनों तरफ़। ज़्यादा हमें इनको नहीं सेकना, बस थोड़ा सा ऊपर नीचे से सेक लेना है। और ऐसे ही हमें एक एक करके सारी रोटियों को बढ़िया से सेक के और एक प्लेट में निकाल के साइड में रख लेना है। आप देख सकते हैं, ऐसे ही हमें सारी रोटियों को सेक के और एक प्लेट में साइड में निकाल लेना है और एक एक करके हमारी सारी रोटियाँ सिक जाएँगी। आप एक बार में भी सारी रोटियों को सेक सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं रोटी हमारी सिक के तैयार है। अब हम एक रोटी को चकले के ऊपर रख लेंगे और अब हम इसमें लगाएँगे। आपके पास शेजवान चटनी हो तो आप लगा सकते हैं, बहुत ही बढ़िया टेस्ट आता है इससे। तो यहाँ पर हम इसमें एक छोटा चम्मच शेजवान चटनी लेंगे और लगा देंगे। ऊपर से आधा छोटा चम्मच हम इसमें डालेंगे सॉस, जो बच्चों को काफ़ी पसंद होता है। अब ऊपर से हमने जो आलू का मसाला बना करके तैयार किया है उसको डाल देंगे दो छोटे चम्मच। अच्छे से हम इसको थोड़ा सा हाथ से दबा लेंगे जिससे कि मसाला अच्छे से नीचे रोटी के चिपक जाए और अच्छे से सेट हो जाए। अब हम इसमें जो प्याज की सलाद बना के रखी है हमने उसको लगा देंगे और अच्छे से। और यहाँ पर एक छोटा क्यूब हमने लिया है पनीर का। अब हम इस पनीर के टुकड़े को अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे, इससे बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा नाश्ते का और खाने में बहुत ही बढ़िया लगेगा। तो यहाँ पर अच्छे से हमें इसको कस करना है जिससे कि बहुत ही बढ़िया हमारा नाश्ता बन करके तैयार हो। अब हम इसके ऊपर से लगाएँगे चीज़। तो यहाँ पर आपके पास हो तो आप ज़रूर डालें, बहुत ही बढ़िया लगता है और खाने में अच्छा लगता है। कोई भी नाश्ता हो चीज़ डालते हैं बच्चों को काफ़ी पसंद होता है, तो थोड़ा सा इसको भी कस कर देते हैं। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने अच्छे से चीज़ को कस कर दिया है। अब यहाँ पर हम मेरे पास थोड़ी सी मोज़रेला चीज़ भी पड़ी हुई थी तो मैंने इसको भी इसके ऊपर थोड़ा सा लगा दिया है। बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा इसको लगाने से भी। आपके पास जो भी चीज़ें हों आप इसमें लगा सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगता है नाश्ता खाने में और बच्चों को काफ़ी पसंद होता था। यहाँ पर मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से कस लिया है। अब मैंने इसको थोड़ा सा उलेट दिया है। इस तरीके से हम इसको पैक कर लेंगे और आप देख सकते हैं सारे हमारे जो नाश्ता है उसको हमें इसी तरीके से बना करके तैयार कर लेना है। फटाफट से चलते हैं गैस की तरफ। गैस को ऑन करके फिर से मैंने वही तवा लिया है और इसमें मैंने एक चम्मच घी डाला है, बहुत बढ़िया टेस्ट लाने के लिए आप इसमें घी डालें, वरना आप इस नाश्ते को तेल में भी बना सकते हैं। एक तरफ़ से जब ये नाश्ता अच्छे से सिक जाता है तो हम इसको दूसरी तरफ़ पलट लेंगे और दोनों तरफ़ से बढ़िया से सेकेंगे। जब ये दोनों तरफ़ से अच्छे से सिक जाएगा तो हम इसको एक प्लेट में बाहर निकाल लेंगे। तो हमें इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर सेकना है, जिससे कि नाश्ता ज़्यादा जले नहीं और बहुत ही अच्छे से इसकी सिकाई होगी तो टेस्ट बहुत ही बढ़िया आएगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक तरफ़ से हमारा जो नाश्ता है बढ़िया से सिक के तैयार है। अब हम इसकी साइड चेंज कर देते हैं और दोनों तरफ़ से उलट पुलट करते हुए हमें इस नाश्ते को बढ़िया से सेक करके तैयार करना है। अच्छे से हमें इसको सेक लेना है और थोड़ा सा हम एक चम्मच ले लेंगे और इसको नीचे से भी अच्छे से सेक लेंगे, क्योंकि दोनों तरफ़ तो अच्छे से सिक जाता है लेकिन नीचे की तरफ़ से कच्चा रह जाता है। तो हमें इस तरीके से टेढ़ा करके और इसको नीचे की तरफ़ से भी अच्छे से सेक लेना है। और आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा नाश्ते को मैंने दोनों तरफ़ से बढ़िया से सेक लिया है और ये बिल्कुल रेडी है। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे और आप देख सकते हैं कितने गजब तरीके से हमारा जो नाश्ता है बन करके तैयार है। तो आप भी इस तरीके से आपके पास आटा बच जाए या फिर सुबह जब आप आटा लगाते हैं तो आपसे भी थोड़ा सा ज़्यादा लग जाए तो आप इस तरीके से बच्चों को दे सकते हैं। आप इस नाश्ते को बना करके एक एक करके हम सारे नाश्ते को बना करके तैयार कर लेंगे और एक प्लेट में निकाल लेंगे। और आप देख सकते हैं बहुत ही ज़बरदस्त हमारा आज का ये बहुत ही मज़ेदार सा नाश्ता बन के तैयार है। आप देख सकते हो कितना आसान तरीका है बनाने का, आपको बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। यदि आपको ये रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। तो आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही ज़बरदस्त नाश्ता बन करके तैयार है। यदि आप इसको बच्चों के टिफ़िन में रख रहे हैं तो आप इसको थोड़ा सा चाकू से कट कर लीजिए और आपको, आप इसको इस तरीके से रखेंगे ना तो बच्चों को बिल्कुल पिज़्ज़ा के जैसा टेस्ट आएगा इसमें और बच्चे फटाक से इसको खा भी लेंगे। तो आप देख सकते हैं अंदर से कितना अच्छे तरीके से ये दोनों तरफ़ से बहुत ही बढ़िया से सिक करके तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं कितने ज़बरदस्त तरीके से ये बना हुआ है। I hope आपको वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। बाय।